नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में हम वर्कशीट 50 जिसमें हम थ्री वस्तुओं को समझेंगे। अब थ्री वस्तु आप सोच रहे होंगे ये क्या अलग चीज़ आई है। नहीं नहीं, आप रोज़ ही उससे ही आसपास उसके ही रहते हो, ऐसा कुछ नहीं है। थ्री यानी जैसे हम तीनों डायमेंशन यानी ऊपर नीचे अगल बगल हिस्सा देख सकते हैं उसका, वही थ्री होता है। तो उदाहरण से समझते हैं। नीचे कुछ आकार जैसे शेप्स कहते हैं बने हैं जिन्हें आप दैनिक जीवन में देखते हैं। प्रत्येक आकार एक ठोस है, मतलब उससे अगर अपन हाथ पैर चलाएंगे तो वो उसका आकार जो है वो बदल नहीं जाएगा। अर्थात प्रत्येक आकार त्रिविमीय आकार है, त्रिविमीय त्रिविमीय यानी थ्री डी है। तो हमें दिया है, नाम दिया, उनके आकार का नाम दिया है। पहला है अपने ये गेंद, ठीक है, जो कि है गोला, गोले जैसी दिख रही है ना। दूसरा है ये आइसक्रीम का कोन, जो जिसे हम कहते हैं शंकु आकार। फिर तीसरा दिया है ये पासा, अपन खेलते हैं ये सांप सीढ़ी में, तो ये हो गया पासा जैसा आकार है घन। अगला देखते हैं, ये जो है, ये जो अब ऐसी टंकी देखी अपन ने सब, तो ये है कैन, जिसका आकार हम कहते हैं बेलन आकार का है। फिर ये अपना बक्सा है ना, जिसे हम बॉक्स कह रहे हैं, ये होता है घनाभ। अब अगर शब्द नए लग रहे हैं तो थोड़ा इन्हें बार बार इस्तेमाल करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि इनकी आदत हो गई, हाँ इन्हें हम जानते हैं। देखते हैं, मैंने इन्हें सिर्फ नाम नहीं लिखा, इनके मैं चित्र भी लेकर आई हूँ तो आपको और मज़ा आएगा। कि नहीं पांच वस्तुओं के नाम बताइए जो गोले से मिलती जुलती हैं। तो एक तो आप सोचिए वो लड्डू कितना गोल गोल है, ठीक है। फिर है अपनी गेंद, है ना, कोई सी भी गेंद सोचो। फिर नारंगी जो अपन खाते हैं, नारंगी, संतरा, फल जो होते हैं ना, वो गोली की नहीं सोचना, नारंगी। फिर संतरा, पृथ्वी भी गोल होती है, सारे ग्रह गोल गोल होते हैं, है ना। चलिए अब बोला है ऐसी वस्तुओं के नाम बताइए जो शंकु से मिलती जुलती है। अब शंकु से मिलने वाली आप दिमाग लगाओ तो आपने और भी देखी, किसी के बर्थडे पे टोपी देखी है, वो शंकु आकार की होती, याद आया? ये देखिए ऐसी ऐसी रहती है ना टोपी, ये शंकु आकार की है, तो जन्मदिन कैप लिखा मैंने। गाजर का भी आकार आप देखोगे तो देखो ये शंकु आकार का है, ठीक है। फिर अगला देखते हैं ट्रैफिक कोन। अब ये क्या सोचा आपने, ये क्या होता है, तो इससे देखा है आपने, लगे रहते हैं, इसी को कहते हैं ट्रैफिक कोन। तो देखिए इसका भी आकार कैसा है, शंकु आकार है ना। अगला देखते हैं क्रिसमस ट्री। अब ये तो बहुत ही ज़्यादा सुना होगा और ऐसा देखा होगा, बनाया भी होगा। यही जो आकार है देखिए यहाँ से यहाँ तक जो जा रहा है, देखो शंकु आकार ही है ये भी, है ना। फिर है घंटा, घंटा यही मंदिर का घंटा जो अपन देखते हैं, ये देखो इसका भी शंकु आकार है, है ना। तो आपने दिन प्रतिदिन वाली वस्तुओं के नाम लिए मैंने, ताकि आपको देख के भी अच्छा लगे कि हाँ यार ये तो मिलती जुलती चीज़ें हैं, और इन तस्वीरों के माध्यम से आपको और भी अच्छा लगा होगा। बस ऐसी मस्ती करके पढ़ाई करते रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।